हेलो दोस्तो नमस्तार मैं मॉनिका स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने येट्यूब चैनल योगा वाले पर दोस्तो आज की वीडियो बहुत ही जाता इंपोर्टेंट होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो है हाइट इन इक्रेज के उपर यानि जो लोग अपनी लंबाई बढ़ाना चाते हैं उसके लिए हम कौन से योगासन कर सकते हैं मैं आपको बताऊंगी आपको वीडियो को स्टेप बाई स्टेप अच्छे से फॉलो करना है ताकि आप भी समझ भाएं कि क्या ऐसे रीजन है जो हमारी हाइट को बढ़ने से र जोस्तो जैसे कि हम सबको पता है एक अच्छी परसनालेटी के लिए और एक अच्छी परसनालेटी डैवलपमेंट के लिए और गूड लोकिंग के लिए एक अच्छी हाइट का होना बहुत जरूरी है चाहे आप किसी फिल्ड में जाएं, for example, आभमी हो गया, पोलिस हो गया या फिर मॉडलिंग का फिल्ड हो गया, किसी भी तरह का फिल्ड है, तो बहुत जरूरी है कि आपकी हाइट अच्छी होनी चाहिए, एक अच्छी परसनालिटी, कुछ ना सही, लेकिन एक सेल्फ कॉन्फिडेंस को बढ़ाने के लिए बहुत ही जादा महत्वपूर्ण होती है यानि इंपॉर्टेंट होती है, हर कोई जाता है कि अपनी हाइट अच्छी बढ़ा है, हाइट अच्छी रहेगी, तो हर कोई आपको नोटिस करेगा कि हाँ, इसकी हाइट कितनी अच्छी है, हाइट का होना बहुत ही जादा इंपॉर्टेंट है आज के समय में, दोस्तों वैसे तो होता क्या है कि हमारे जो माता-पिता यानि हमारे पैरेंट्स होते हैं, उनकी हाइट पर ही हमारी हाइट जाती है, लेकिन अगर हम अच्छे से योगा और वर्काउट को फॉलो करते हैं, तो हम अपनी हाइट को अपने माता-पिता के अकॉर्डिंग बढ़ा सकते हैं और दोस्तों जो लोग वर्काउट नहीं करते हैं, योगा नहीं करते हैं, अच्छी डाइट नहीं लेते हैं, डाइट में जंक फूड को फॉलो करते हैं, या फिर फास्फूड हो गया, इस तरीके की चीज़े को खाते हैं, तो इससे होता क्या है दोस्तों, हमारी बॉड़ी उऌप संसरे के हमारी हएट को रोखने की वज़ा बन जाती है लेकिन अगर आप योगा कर रहे हैं वर्क आूट कर रहे हैं क्हान अच्हा रहे हैं जिसमें अच्छी चीजह पॉषप्ण वाली चीजह होती हैं उससे होगा क्या हमारी जो height है और personality है वो अच्छे से increase हो पाईगी इसलिए दोस्तों योगा का बहुत बड़ा रोल होता है height increase करने के लिए और अगर आप ऐसा नहीं कर रहे हैं तो आप अपने माता पिता के मुकाबले भी छोटे रह जाएंगे इसलिए हमको अच्छे से योगासन का और एक अच्छी डाइट को follow करना बहुत जरूरी है तो दोस्तों आएए मैं आज आपको बता दी हूँ कौन-कौन से योगासन आपको follow करने है सबसे पहले हमको क्या करना है मैट पर अपने चस्ट के बल पर यानि चस्ट के सपोर्ट पर लेड जाना है अपनी च्छाती के बल पर लेड जाएंगे दोनों हातों को रख लेंगे अपनी चस्ट के पास पैरों को पीछे से मिला लेंगे स्वास को भड़ते वे अपनी चाती को ऊपर की तरफ स्ट्रेच करते वे लेके जाना है पीछे से पैर मीले रहे हैं इसका ध्यान रखना है आपको स्ट्रेच करना है इससे हमारा बॉड़ी का जो बैक पोर्जन है यानि लंबर से लेकर स्ट्रेच वाला पार्ट अच्छे से स्ट्रेच होता है जो कि हमारी हाइट को इंक्रीज करने में बहुत मदद करता है बीस सेकेंड तक यहीं पर आपको रुके रहना है फिर धीरे से वापिस डाउं दोस्तो यह था हमारा अभ्यास भुझंग आसन का जिसको बोलते हैं कोबरा पोस बहुत अच्छा अभ्यास है तोस्तो हर एक आसन को आपको तीन बार रेपीट करना है और बीस सेकेंड तक खोल्ड करना है इसका आपको धियान रखना है चारी आप दूसरे आसन की तरफ आ जाएंगे खड़े हो जाएंगे अपनी मैट पर दोस्तों हमारा दूसरा हव्यास है व्रक्षासन का जिसे अंग्रेजी में बोलते हैं ट्री पोल्स शुरू करेंगे हम अपने राइट लेक से आपने राइट लेक को बैंड करते हुए अपने लेट थाई पर इस तरीके से आपको रख देना है दोनों हातों को खोलते हुए बहुत सारे लोग का व्रक्षासन में बैलेंस नहीं बनता है इसलिए सबसे पहले हातों को खोलते हुए यहाँ पर बैलेंस बनाना है यहाँ पर आपको 20 सेकंड तक बने रहना है, ट्री पोस में यानि वरक्षासन में, हाइट को बढ़ाने का बहुत अच्छा अभ्यास है, 20 सेकंड तक करने के बाद धीर एसे वापिस आ जाएंगे हम, आपको राइट लेक से करना है, तीन बार और लेफ्ट लेक से भी आपको तीन बार रिपीट करना है, चलिए अब दूसरे लेक से सेप्रासेस फॉलो कर लेंगे, अपर राइट लेक पर लेफ्ट थाई को रख ले बहुत इजी अभ्यास है आपका व्रक्षासन का थोड़ा सा प्रक्टिस करनी है बहुत सारे लोग का नहीं भी लगता है तो अपने कॉंसंट्रिशन यानि किसी भी एक चीज़ पर फोकस करने के बाद अगर आप इसको करेंगे तो आपका इसली व्रक्षासन का अभ्यास हो ज होता है वन फीट का आपको डिस्टंस यानि ग्याप रखना है दोनों पैरापस में मिल जाएंगे अब यहीं से कमरकरदन आपकी सीधी रहेगी हाथ को जोड़ते वे आजाएंगे नमस्कार की मुद्रा में स्वास को बाहर छोड़ देंगे यानि एक्जेल कर देंगे अब स्वास को बढ़ते वे राइट लग को पीछे की तरफ लेकर जाएंगे असुसंचालन में में अभ यहीं से ही दूसरा पीछे चला जाएगा हमारा परवतासन में में स्वास को छोड़ देंगे अब यही से सुंस को लेतेबे आस तंग नमस्कार में आगे में सुंस को भड़तेबे पुछंगासन परवत आसने सुंस को छोड़तेबे स्वास को भढ़ते वे राइट लेक दुबारा आगे आ जाएगा राइट लेक से हम पीछे गए थे राइट लेक को यह आगे लाएंगे छोड़ते वे पादस्तासन में भढ़ते वे स्वास को हस्तोत्थान में यही से प्रणाम आसना स्वास को छोड़ते वे दोस्तों ये था सूर्य नमस्कार का अभ्यास, अभी हमारा आधा चक्र कम्प्लीट हुआ है, यानि राइट लेक्स से बारा बार हो गया है, अब लेफ्ट लेक्स से भी बारा बार करेंगे, तो इन दोनों को मिलाकर एक सेट हमारा कम्प्लीट होता है, जो कि 24 का बनता है, इस two three four five six seven eight nine ten eleven twelve release friends this was our three yogasana which is a good treatment for our height, we need to add yoga to our life, we need to add it to our lifestyle, this is very necessary at this time especially we need yoga, whether it is for some disease or our personality development comment, so that's why yoga will be necessary, so how do you feel about the video, please tell us about it, please do not forget to subscribe to our channel, don't forget to press the bell icon too, so that you will get healthy updates from yoga, and if you have any questions about health related, you can follow me by the name of yogini monika, you can follow us on Facebook and Instagram, where you will get questions and answers easily, now we will see you in the next video me